Hello friends, welcome to selection target. दोस्तों, ये जो साल 2021 है वो कई सारे एग्ज़ाम्स लेकर के आ रहा है, जो कि बेरोज़गारों के लिए तो बहुत ही बड़ा एक गोल्डन चांस है। तो आप सभी लोग अपनी तैयारी पे लगे रहिए। कई सारी वैकेंसीज यूपी में भी आने वाली हैं, राजस्थान में भी आने वाली हैं और कई प्रदेश में लगातार कई सारे एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। तो उन्हीं एग्ज़ाम्स को ध्यान में रख करके जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जो कि जिससे सवाल ज़रूर पूछा जाता है खासकर current affairs में, और वो टॉपिक है प्रमुख आयोगों के अध्यक्ष एवं सचिव। तो आज हम इसी को डिस्कस करेंगे और और आपको कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल जो कि selection target के नाम से है वहाँ पर उपलब्ध मिलेगी। तो जिसको भी वो पीडीएफ चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है या टेलीग्राम में सर्च करके मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकता है और वहाँ से ये पीडीएफ प्राप्त कर सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। दोस्तों, पहला प्रश्न है कि नीति आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? आपके समक्ष पहला सवाल है कि नीति आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? आपके ऑप्शन है रेखा शर्मा, नरेंद्र मोदी, पीयूष गोयल या इनमें से कोई भी नहीं। दोस्तों, इसके ऑप्शन बताने से पहले क्यों ना हम नीति आयोग को थोड़ा समझ लें। दोस्तों, नीति आयोग जो कि योजना आयोग के जगह पर बनाया गया, यानी योजना आयोग था पहले जो कि पंचवर्षीय योजनाएं बनाता था देश के विकास के लिए, और उसकी जगह पर नरेंद्र मोदी सरकार ने नीति आयोग का गठन किया। नीति आयोग का फुल फॉर्म आप नोट कर लीजिएगा, मैं बोल देता हूँ, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था। नीति आयोग का फुल फॉर्म है हिंदी में राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था, और इंग्लिश में N for national, I for institution और टी फॉर ट्रांसफॉर्मिंग और आई फॉर इंडिया। यानी इसको इंग्लिश में आप कह सकते हैं कि national institution for transforming India. ये नीति आयोग का फुल फॉर्म है, आप इसको नोट कर लीजिएगा, पूछा जा सकता है। और इसका जो गठन है वो एक जनवरी यानी एक जनवरी 2015 को हुआ था। एक जनवरी 2015 को इसका गठन हुआ था। तो दोस्तों ये भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और जो फुल फॉर्म है वो मैंने आपको बोल दिया, इसको नोट कर लीजिए, सुन करके आप नोट कर लीजिएगा। तो अब शुरू आप डिस्कस करते हैं इसके ऑप्शन के बारे में। तो नीति आयोग का जो वर्तमान अध्यक्ष है वो है आपके ऑप्शन बी यानी नरेंद्र मोदी। क्यों? क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि जो नीति आयोग है उसका जो अध्यक्ष है वो देश का प्रधानमंत्री ही होता है। जैसे योजना आयोग का जो अध्यक्ष था वो प्रधानमंत्री होते थे, इसी तरह से नीति आयोग के जो अध्यक्ष होगा वो देश का प्रधानमंत्री ही होगा। तो देश के प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी, इसलिए नीति आयोग का जो वर्तमान अध्यक्ष है वो कौन है? नरेंद्र मोदी जी हैं। तो ये हो गया आपके पहले क्वेश्चन का आंसर। आपको कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, इसी पीडीएफ में आपको लास्ट में आंसर शीट मिल जाएगी। आप अपनी प्रिपरेशन पे पूरा फोकस कीजिए। ये पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम चैनल selection target से प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष निम्न में से कौन है? नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष, अध्यक्ष तो पता चल गया कि देश का राष्ट्रपति ही नीति आयोग का अध्यक्ष होता है, तो उपाध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया जाता है और उपाध्यक्ष वर्तमान में कौन है? आपके ऑप्शन है doctor Rajiv Kumar, B Narendra Modi, C Sanjay Kothari, D Rajesh Ranjan. तो दोस्तों आप जानते हैं कि नरेंद्र मोदी तो हो नहीं सकते क्योंकि वो देश के, के नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। संजय कोठारी, राजेश रंजन ये इनमें से है नहीं। ऑप्शन ए जो है डॉक्टर राजीव कुमार, वो आपका ऑप्शन सही है। ठीक है दोस्तों, और ये आपको अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए तो राजेश रंजन जो हैं वो महानिदेशक हैं, किसके? सीआईएसएफ के महानिदेशक हैं। ठीक है, तो ये जो मेन आपका आंसर है वो मैंने आपको बता दिया कि डॉक्टर राजीव कुमार नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष हैं, ये आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि नीति आयोग के वर्तमान सीईओ कौन है? सीईओ आप जानते हैं कि जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होता है, जो कार्यकारी जो अध्यक्ष होता है वो कौन है? तो नीति आयोग के जो वर्तमान सीईओ हैं वो कौन है? आपका पहला ऑप्शन है अरविंद कुमार, दूसरा ऑप्शन अजय त्यागी, तीसरा ऑप्शन अमिताभ कांत, डी उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो दोस्तों आपको चुनना है कि नीति आयोग के वर्तमान सीईओ कौन है। दोस्तों आपका ऑप्शन सी यानी अमिताभ कांत, ये आपके नीति आयोग के वर्तमान सीईओ हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आप ये सारे क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से सुनिए और बाद में पीडीएफ डाउनलोड करके उसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। सबसे अच्छी बात यह कि आपको आंसर जो है वो सारे पीडीएफ में ही मिलेंगे, वो भी आखिरी में, ताकि आपको अगर आपका कोई ऑप्शन रॉन्ग होता है तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो इससे आप बहुत अच्छी आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि संघ लोक सेवा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? संघ लोक सेवा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? और आपका पहला ऑप्शन है Pankaj Kumar, B option Pradeep Kumar Joshi, Arun Kumar और डी ऑप्शन एन के सिंह। तो आपको वर्तमान अध्यक्ष बताना है, वो भी लंग संघ लोक सेवा आयोग के। तो दोस्तों इसमें से जो आपका ऑप्शन बी है यानी प्रदीप कुमार जोशी, ये आपके संघ लोक सेवा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं, तो ये याद रखिएगा। आपका अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन 21वें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं?
दोस्तों, सवाल है कि निम्न में से कौन 21वीं विधि आयोग के अध्यक्ष हैं? आपका पहला ऑप्शन है बलवीर सिंह चौहान, बी ऑप्शन राजीव चोपड़ा और सी ऑप्शन अशोक कुमार गुप्ता और डी वर्षा जोशी। दोस्तों, जो बलवीर लिखा है वो बलवीर नहीं, बलबीर इनका असली नाम है, वो वा, बा का वा यहाँ हो गया है, आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो 21वें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो जो ऑप्शन ए है कि बलबीर सिंह चौहान, वही आपके 21वें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं। दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष है? ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे भी महिला सशक्तिकरण पर जोर दिया जा रहा है और ये सवाल मोस्टली एग्जाम में मिल जाते हैं। दोस्तों, आरआरबी है, rrb ntpc होना है और भी कई सारे एग्जाम होते हैं, होने हैं, तो उनमें इन सवालों की संभावना, प्रबल संभावना है कि ये पूछे जा सकते हैं, इसलिए बहुत ध्यान से देखिए, पूरे वीडियो के साथ बने रहिए और उसका लाभ उठाइए। तो प्रश्न है कि निम्न में से कौन राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष हैं? तो अध्यक्ष महोदय कौन है, महोदया कौन है बताइए। पहला ऑप्शन है Varsha Joshi, B option Rekha Sharma, C Nirmala Sitharaman और डी इनमें से कोई भी नहीं। तो इन चारों ऑप्शन में से जो आपका सही ऑप्शन है दोस्तों वो है रेखा शर्मा, यानी रेखा शर्मा जो हैं वह राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा हैं। निर्मला सीतारमण तो आप जानते हैं कि ये हमारे देश की वित्त मंत्री हैं और वर्षा जोशी तो है नहीं है, तो ऑप्शन बी जो है वो रेखा शर्मा हैं। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? ये ये जो आयोग है ये पिछड़े जाति के जितने भी पिछड़ा जो लोग हैं उनके लिए नियम कानूनों की सुरक्षा करता है, उनके अधिकारों की रक्षा करता है। तो ये सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? आपका option A Rajiv Kumar, option B Ashok Kumar Mathur, C Ajit Kumar और डी भगवान लाल साहनी। तो दोस्तों बताइए कि अध्यक्ष वो भी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के कौन हैं? तो आपका सही ऑप्शन है भगवान लाल साहनी, यानी ऑप्शन डी। दोस्तों भगवान लाल साहनी आपके राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं, तो ये याद रखिएगा, एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगला प्रश्न है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? आपका जो प्रश्न है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो आपके ऑप्शन है धीरेन्द्र पाल सिंह, पी डी बघेला, पंकज कुमार और कुमार राजेश चंद्र। इन चारों ऑप्शन में से आपको सही ऑप्शन का चुनाव करना है।
तो दोस्तों, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो धीरेन्द्र पाल सिंह जी हैं, यानी ऑप्शन ए आपका सही है, धीरेन्द्र पाल सिंह। बढ़ते हैं अगली प्रश्न की तरफ कि निम्न में से कौन सातवें वेतन आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं? दोस्तों याद रखिए कि प्रश्न है कि सातवें वेतन आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? तो आपके ऑप्शन है अजय कुमार, अशोक कुमार माथुर और विवेक जोशी, या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों सातवें वेतन आयोग को सुनकर के ही जो कर्मचारी हैं उनके मन में बड़े लड्डू फूटते हैं, क्योंकि इससे उनकी काफ़ी अच्छी इनकम, जो उनकी सैलरी वो बढ़ गई थी। और आप लोग भी जल्दी से जॉब पाएंगे तो ये सैलरी का लाभ आप भी उठा सकते हैं। तो आपको चुनना है सही ऑप्शन। सवाल है कि सातवें वेतन आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? Option A Ajay Kumar, option B Ashok Kumar Mathur, C Vivek Joshi, या इनमें से कोई भी नहीं। तो बताइए दोस्तों, इसका जो सही ऑप्शन है अशोक कुमार माथुर, यानी ऑप्शन बी सही है। ये अशोक कुमार माथुर जी सातवें वेतन आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं। दोस्तों आखिरी और जो आपका प्रश्न है और जो इम्पोर्टेंट है, ये बहुत पूछा जाता है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग क्या है? जो पूरे देश में मानवाधिकारों की सुरक्षा करता है, ठीक है, ये इसके अध्यक्ष कौन हैं? तो आपके ऑप्शन दिए हैं, पहला ऑप्शन ओम बिरला, दूसरा एच एल दत्तू, तीसरा अमित शाह और चौथा अरविंद कुमार। दोस्तों ओम बिरला कौन है वो तो आप जानते हैं कि लोकसभा के अध्यक्ष हैं और अभी हाल ही में इनकी बेटी ने आईएएस का एग्ज़ाम क्रैक किया है, तो ओम बिरला जी को बधाई दे देते हैं हम लोग। बी ऑप्शन है एच एल दत्तू, ये हमारे रिटायर्ड चीफ जस्टिस रहे हैं और यही हमारे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष भी हैं। तो आप याद रखिएगा कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? एच एल दत्तू। अमित शाह जो हैं वो आपको पता है कि होम मिनिस्टर हैं और इसलिए आपका जो ऑप्शन बी है एच एल दत्तू वो सही है। दोस्तों ये सिर्फ दस प्रश्न की सीरीज़ थी जो कि इम्पोर्टेंट है, जो सारे एग्ज़ाम में ये इससे क्वेश्चन कोई ना कोई ज़रूर पूछा जाता है, इसलिए मैं ये आपके लिए लेकर के आया। दोस्तों आपको सभी सब्जेक्ट के सवाल आ, कुछ ना कुछ ज़रूर मिलते रहेंगे, जिससे कि आपकी जो रूटीन प्रैक्टिस है वो बिल्कुल बर्बाद ना हो। हमने कुछ दिन हिस्ट्री के भी सवाल देखे और आज मैंने आपके सामने ये आयोगों को रखा क्योंकि मुझे ये इम्पोर्टेंट लगा। और फिर आपको हिस्ट्री के ही क्वेश्चन मिलेंगे, वो भी बिल्कुल पीडीएफ में ही मिलेंगे और आपको वो PDF Telegram channel selection target में उपलब्ध भी रहेगी। इसके बाद हम लोग साइंस के से जुड़े हुए भी बहुविकल्पी प्रश्नों को हल करेंगे और ये आपके आगामी सभी प्रकार के एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। बहुत जल्दी हम लोग reet के एग्ज़ाम को ध्यान में रख करके बाल विकास भी इसी चैनल पर डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगता है, आपकी कोई मदद होती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और बने रहें selection target के साथ। मिलते हैं अपने अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।